Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number two, how to find the square root of 0.7225। Okay, तो यहाँ पर हम decimal number है, तो यहाँ पर हम डेसिमल के राइट साइड में जो नंबर्स हैं पहले उनका जो है पेयर बना लेंगे राइट साइड साइड से। तो यहाँ बन गया पेयर और ये बन गया। जब पेयर बन जाता है तो पेयर बना लेते हैं, जब पेयर नहीं बनेगा तो जीरो बढ़ा करके पेयर बना लेंगे। मतलब डेसिमल के राइट साइड में हम पेयर बनाना ही पड़ता है। तो कहने का मतलब है कि यदि मान लीजिए मेरे पास होता 0.722, मान लीजिए इसका निकालना रहता हमें square root, तो क्या करते, यहाँ जीरो बढ़ा लेते फिर पेयर बना लेते। मतलब डेसिमल के राइट साइड में जो है आपको पेयर बनाना ही है, एक जीरो बढ़ाकर या फिर जीरो नहीं बढ़ाना है तो कोई नंबर देना चाहिए आपको। मतलब पेयर ऑलरेडी है तो या तो बन जाए या फिर आप जीरो बढ़ा करके पेयर बना लीजिए। This is the method. चलिए हम खैर यहाँ पर सॉल्व करते हैं इसको। तो यहाँ पर अब हमने पेयर बना लिया। अब यहाँ देखिए जीरो में ले जाएंगे पहले, यहाँ पर जीरो का भी बार लगा देते हैं यहाँ पर, तो जीरो में ले जाएंगे जीरो से, तो जीरो प्लस जीरो और जीरो में डिवाइड करेंगे जीरो से तो जीरो रहेगा, कैंसिल आउट होगा, जीरो हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पर जीरो बार चला गया। अब डेसिमल के बाद वाला जो पेयर है ना वो उतारेंगे यहाँ पर, तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो जीरो ही रहेगा, तो यहाँ कुछ नहीं लिखेंगे। और सेवेंटी टू यहाँ पे उतार लेंगे, तो सेवेंटी टू में ले जाने के लिए किस, किससे ले जाएंगे, देखिए जब डेसिमल के आगे वाला पेयर उतार लिया आप तो यहाँ पर डेसिमल लगा देंगे, मतलब जीरो के बाद जो है डेसिमल लगा लेंगे। ओके, तो सेवेंटी टू के सेवेंटी टू में चला जाएगा एट से बिल्कुल, तो एट में हम ले जाएंगे एट से, एट एट जा सिक्सटी फोर, तो यहाँ लगा लेंगे सिक्सटी फोर, माइनस करेंगे मिलेगा आपको सिक्स एंड टू एट। अब यहाँ ट्वेंटी फाइव जो है उतार लेंगे, क्लियर। अब यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो एट एट कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। अब सिक्सटीन में किससे ले जाएंगे तो मिलेगा हमें, तो देखिए सिक्सटीन का टेबल पढ़िए और देखिए कि एटी टू कितनी बनवा रहा है, तो एटी टू तो आएगा नहीं, एटी आएगा। एटीन फाइव जा क्या होता है, एटी होता है, इसका मतलब कि फाइव टाइम्स में चला जाना चाहिए, तो हम जो है फाइव से ले जाएंगे। तो जीरो के ये डेसिमल के बाद कितनी बार गया था, मतलब जीरो के बाद एट बार गया, फिर फाइव बार गया, राइट। तो हम यहाँ पर एट लिखेंगे और दूसरी बार फाइव से ले जाने के बाद लिखेंगे, तो फाइव से पहले चेक कर लीजिए कितना आ रहा है, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव का five, two carry over and five six जा thirty, thirty two and three carry over and five one five and three eight, cancel out हो गया। इसका मतलब कि अब यहाँ पर ऐड करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर हम लास्ट में ले गए थे फाइव टाइम्स, तो मतलब कि zero point eight five means हम कह सकते हैं कि square root of zero point seven two two five is zero point eight five, या आप ये भी कह सकते हैं कि इसका स्क्वायर करने पर इतना आना चाहिए। Okay, thank you so much for watching, bye.